श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। मैं पायल सैनी अपने यूट्यूब चैनल आज के उपाय में आपका स्वागत करती हूँ।
भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की तृतीया के दिन सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु और अच्छे स्वास्थ्य के लिए हरतालिका तीज का निर्जला व्रत करती है। कुंवारी लड़कियां भी इस दिन अपना मनचाहा वर पाने के लिए व्रत करती है। इस दिन बालू के शिवलिंग, माता पार्वती और गणेश जी का निर्माण करके उन पर फुलेरा बांधा जाता है और पूरे दिन पूरी रात जागकर पूजा और भजन कीर्तन किए जाते हैं। उसके बाद अगले दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में सभी मूर्तियों का विसर्जन किया जाता है। हरतालिका तीज की सबसे पहली पूजा प्रदोष काल से शुरू होती है और पूरी रात में पांच बार पूजा की जाती है। प्रत्येक पूजा के पहले स्नान किया जाता है और उसके बाद पूजा की जाती है। इस दिन सब इस दिन सभी महिलाएं पूरा श्राद्ध श्रृंगार करती है। हरतालिका तीज में फुलेरे का अत्यधिक महत्व होता है। हरतालिका तीज के फुलेरे के दर्शन मात्र से आपको सौ अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। आज के इस वीडियो में मैं आपको हरतालिका तीज के व्रत की पूजा में उपयोग में आने वाली सभी सामग्री के बारे में बताने वाली हूँ, तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। हरतालिका तीज के व्रत के लिए हमें सबसे पहले बालू की ज़रूरत होगी। इस बालू रेत से हम माता पार्वती, भगवान शिव और भगवान गणेश की मूर्ति बनाते हैं। उसके बाद हमें फुलेरा चाहिए जो फूल और पत्तियों से बना होता है। एक जल का लोटा पंचामृत अभिषेक के लिए, रोली, मोली, कुमकुम, हल्दी, मेहंदी, अबीर, गुलाल, अष्टगंध, चंदन, जनेऊ भगवान गणेश और शिवजी के वस्त्र के रूप में, दो बाती वाला घी का दिया, धूप, आरती के लिए कपूर, दक्षिणा के लिए नारियल मोली लपेटा हुआ, पांच प्रकार के फल, सात वृक्ष की पत्तियां, माता पार्वती को चढ़ाने के लिए सुहाग की टोकरी जिसमें सुहाग की सभी सामग्री हो, और साड़ी के साथ एक पैंट शर्ट का पूरा जोड़ा।
भगवान गणेश को चढ़ाने के लिए दुर्वा, भगवान शिव को चढ़ाने के लिए बेलपत्र, शमीपत्र, धतूरे का फूल, आंकड़े का फूल, भांग, भस्मी। पूजा के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के पुष्प। यदि आपको लाल कलर का पुष्प मिल जाए तो वो माता पार्वती के लिए, सफ़ेद कलर का पुष्प अगर मिलता है तो वो भगवान शिव के लिए आप अवश्य लाएं। कलश स्थापना के लिए एक जल का लोटा, पांच आम के पत्ते, एक हल्दी की गांठ, एक सिक्का, एक सुपारी और कलश के नीचे रखने के लिए चावल। भगवान को भोग लगाने के लिए भीगी हुई चने की दाल या पूरा चना, पताशे, कुछ भी मीठा आटे से बना हुआ और मिठाई। माता पार्वती को सुहाग की सामग्री चढ़ाने के लिए आपको सुहाग में यदि सोलह श्रृंगार मिल जाए तो अच्छा। यदि आप सोलह श्रृंगार नहीं रख सकते हैं तो आप बिंदी, सिंदूर, चूड़ियाँ, काजल और मेहंदी, ये पांचों चीज़ अवश्य रखें।
वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिखें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें।